दोस्तों, इस वक्त की बड़ी खबर, झारखंड के AIMIM प्रदेश अध्यक्ष मोहम्मद साकिर ने बहुजन समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार बजरंगी महतो को दिया अपना समर्थन। बड़ी खबर में बताएँगे दोस्तों, झारखंड में दो लोकसभा सीट पर AIMIM ने अपना उम्मीदवार उतारा। झारखंड के राजमहल लोकसभा और गोड्डा लोकसभा में, लेकिन गोड्डा लोकसभा में ऐन वक्त पर जो है AIMIM के उम्मीदवार मंसूर आलम ने धोखा दिया, पार्टी को भी धोखा दिया। उन्होंने अपना नामांकन वापस लिया और जिस वजह से पार्टी ने फैसला लिया कि मंसूर आलम को आजीवन जो है पार्टी से निष्कासित किया गया है। वहीं AIMIM के प्रदेश अध्यक्ष मोहम्मद साकिर ने अपना समर्थन बहुजन समाजवादी पार्टी के बजरंगी महतो को दिया है। बताते चलें दोस्तों, इस वक्त राजमहल में AIMIM के उम्मीदवार पाल सोरेन है और पाल सोरेन लगातार चुनाव प्रचार कर रहे हैं। इस बार पाल सोरेन बड़ी मजबूती के साथ चुनाव चुनाव लड़ रहे हैं, क्योंकि राजमहल लोकसभा सीट रिजर्व है, एसटी के लिए रिजर्व है, इसीलिए पाल सोरेन वहां पर एक मजबूत उम्मीदवार हैं। बताया जा रहा है कि AIMIM वहां पर इसीलिए चुनाव लड़ी है क्योंकि मुस्लिम मतदाता लगभग साढ़े छः लाख के आसपास है और साढ़े छः लाख के आसपास मुस्लिम मतदाता में AIMIM ने अपना उम्मीदवार पाल सोरेन को बनाया है। वहीं गांडे विधानसभा उपचुनाव में AIMIM ने अपना उम्मीदवार उतारा और वहां पर 20 मई को ही मतदान हो चुका है। झारखंड में उपचुनाव में भी इस बार AIMIM ने उम्मीदवार उतारा और दो लोकसभा सीट पर भी अपना उम्मीदवार उतारा। शुरू से ही लोग कह रहे थे कि रांची, गोड्डा और राजमहल तीन लोकसभा सीट में अपना उम्मीदवार उतारेंगे, लेकिन ओवैसी साहब ने निर्णय लिए कि रांची छोड़कर उन्होंने राजमहल और गोड्डा में अपना उम्मीदवार उतारे। फिलहाल जो है गोड्डा में AIMIM के जो उम्मीदवार मंसूर आलम ने अपना नामांकन वापस लिया है, उसके बाद प्रदेश अध्यक्ष मोहम्मद साकिर ने अपना समर्थन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बीएसपी उम्मीदवार बजरंगी महतो को दिया। अब सबकी नज़र झारखंड के एक लोकसभा सीट राजमहल पर है और राजमहल के लिए लगातार अब चुनाव प्रचार AIMIM के तरफ से देखा जा रहा है। इधर AIMIM के राष्ट्रीय अध्यक्ष बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब बिहार दौरे पर हैं। बिहार के काराकाट लोकसभा में उन्होंने चुनावी सभा को संबोधित किया और आज वो खुद पाटलिपुत्रा में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। हालांकि इससे पहले शिवहर लोकसभा में मतदान हो चुका। शिवहर लोकसभा के AIMIM के उम्मीदवार राणा रंजीत सिंह ने asaduddinowaisi साहब के लिए एक सभा रखा था, लेकिन राणा रंजीत सिंह का साफ तौर पर कहना हुआ कि ओवैसी साहब को यहां पर परमिशन नहीं दिया गया और आज उन्होंने परमिशन नहीं दिया गया, जिस वजह से शिवहर लोकसभा में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं पहुंचे। उसके बावजूद भी AIMIM के जिम्मेदार लगातार वहां पर चुनाव प्रचार किए। प्रदेश कमेटी सहित बिहार के प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान, आदिल हसन साहब वहां पर जमकर चुनाव प्रचार किए। वहीं औरंगाबाद के AIMIM के उम्मीदवार इम्तियाज जलील साहब भी पहुंचकर राणा रंजीत के लिए चुनाव प्रचार किए। इधर लगातार जो है चर्चे पर है, क्योंकि झारखंड में अब चुनावी माहौल गर्म है। झारखंड में एक लोकसभा सीट पर AIMIM के उम्मीदवार हैं, राजमहल लोकसभा सीट। राजमहल लोकसभा सीट को लेकर चर्चा का माहौल गर्म है। गांडे विधानसभा उपचुनाव में भी AIMIM के उम्मीदवार को जो है इस बार लोगों ने जमकर वोट दिया है। अब नतीजे के लिए लोग बेसब्री से इंतजार में है। वहीं आज जो है AIMIM ने अपना समर्थन बीएसपी उम्मीदवार बजरंगी महतो को दिया है। लगातार दोस्तों आप अपडेट पाने के लिए The Message News में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, या फेसबुक में देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लें। फेसबुक सीमांचल मीडिया में हमारा अपडेट आपको मिलेगा। सीमांचल मीडिया सर्च कीजिए, आपको वहां पर सारा वीडियो अपलोड मिलेगा। चलिए दोस्तों आज बस इतना ही तक।